नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ के लिए जल्द कटा ले एक रुपया का टोकन। Jharkhand के सूखाग्रस्त 226 प्रखंड के हर किसान को डीबीटी के माध्यम से पैंतीस सौ रुपये मिलेगा। इस योजना का लाभ लेने के लिए किसानों के पास अभी भी मौका है, क्योंकि सरकार ने इसमें रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ा दी है। बता दें, इसके लिए प्रज्ञा केंद्र में जाकर सिर्फ एक रुपये के टोकन मनी जमा कर सुखाड़ राहत के लिए अभी भी आवेदन कर सकते हैं। राज्य के 22 जिलों के सूखाग्रस्त 226 प्रखंडों के किसानों के लिए बेहद ही अहम सूचना है। अगर वह सुखाड़ राहत के लिए पैंतीस सौ रुपये की सरकारी सहायता पाना चाहते हैं तो उनके लिए अब भी समय है। पहले राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने 30 नवंबर तक एक रुपये के टोकन कटाकर सुखाड़ राहत योजना से लाभ लेने की बात कही थी, जिसके बाद अब तिथि बढ़ गई है। बता दें, राज्य के कृषि निदेशालय उप निदेशक मुकेश कुमार सिन्हा ने इसकी जानकारी देते हुए कहा है कि अभी तक राज्य में साढ़े चार लाख किसानों ने सुखाड़ राहत के लिए आवेदन किया है। उन्होंने कहा है कि 22 जिलों के इन 226 सूखाग्रस्त प्रखंडों के करीब बत्तीस लाख किसानों को राहत मिलना है। ऐसे में बड़ी संख्या में किसानों की है जिन्हें अभी तक राहत के लिए आवेदन नहीं किया है। अग्निवीर आर्मी रैली शुरू, इक्कीस हजार युवतियों ने किया आवेदन। अग्निपथ योजना के तहत इंडियन आर्मी में भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसी कड़ी में बिहार की राजधानी पटना के दानापुर में एक दिसंबर से चौदह दिसंबर तक अग्निवीर भर्ती प्रक्रिया चलने वाली है। बता दें, अग्निवीर सैनिक भर्ती रैली में बिहार के सात जिलों के बयासी हजार युवा और बिहार व Jharkhand की इक्कीस हजार युवतियों ने आवेदन किए हैं। दानापुर में पहले दिन गोपालगंज जिले के अभ्यर्थियों ने भाग लिया। वहीं दानापुर में बिहार व Jharkhand क्षेत्रीय सेना भर्ती मुख्यालय कार्यालय के नए भवन चांदमारी स्थित डिफेंस कॉलोनी के आर्मी मैदान में 14 दिसंबर तक यह भर्ती प्रक्रिया चलेगी। किसानों को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के 2017 से लेकर 2020 तक का होगा भुगतान। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का वर्ष 2017-18 से 2020 तक का बकाया क्लेम का भुगतान होने के आसार बनते दिख रहे हैं। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख की अध्यक्षता में शुक्रवार देर शाम तक चली बैठक में राज्य सरकार की ओर से स्पष्ट किया गया है कि वह अपने हिस्से का राज्य अंश देने को तैयार हैं, बशर्ते बीमा कंपनियां अपनी तरफ से शपथ पत्र दे कि वह राज्य के किसानों के बर्बाद हुए फसलों के लिए बीमा राशि का भुगतान कर देगी। राज्य के कृषि मंत्री ने भारत सरकार की ओर से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के सीईओ रितेश चौहान और इंश्योरेंस कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ हुई बैठक में नेपाल हाउस स्थित सभागार में कही है।
cm Hemant ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अर्पित की श्रद्धा सुमन। देश के प्रथम राष्ट्रपति भारत रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती मनाई जा रही है। वहीं Jharkhand के वीर सपूत परमवीर चक्र विजेता शहीद अल्बर्ट एक्का की शहादत दिवस पूरा Jharkhand उन्हें याद कर रहा है। इस मौके पर राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें नमन किया। बता दें, 3 दिसंबर को देश के प्रथम राष्ट्रपति देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती पर उन्हें पूरा देश याद कर रहा है। Jharkhand के वीर सपूत परमवीर अल्बर्ट एक्का की शहादत दिवस पर पूरा Jharkhand उन्हें नमन कर रहा है। इस अवसर पर राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दोनों को श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें याद किया। धनबाद में 500 केवी ट्रांसफार्मर कॉइल की चोरी। Jharkhand के धनबाद जिले में अपराधी बेलगाम हैं। अपराधियों जब चाहे जहां सेंधमारी कर रहे हैं। साथ ही घटना को अंजाम देने के बाद बड़े आराम से चोर भाग जाते हैं। बता दें, बीसीसीएल इलाका चोरों का बड़ा चरागाह बन गया है। लोदना ओपी क्षेत्र के लोदना 8 नंबर बस्ती में लगे बीसीसीएल के 500 केवी ट्रांसफार्मर कॉइल को काटकर चोर ले उड़े। चोरों की करतूत से लगभग 300 आबादी के लोगों के सामने बिजली पानी की समस्या आ गई है। ट्रांसफार्मर कॉइल के चोरी होने से बिजली आपूर्ति पूरी तरह से ठप हो गई है, जिससे पानी सप्लाई भी पूरी तरह से बाधित हो गई। घटना को लेकर स्थानीय ग्रामीण बीसीसीएल के साथ साथ पुलिस को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। पलामू के किसानों को किसान होने के बावजूद नहीं मिला सुखाड़ का लाभ। Jharkhand के पलामू जिले में बसे शहर मेदिनीनगर के किसान सूखा राहत पाने के दायरे में शामिल नहीं हैं। उन्हें ऑनलाइन आवेदन के लिए सॉफ्टवेयर में नगर निकाय का विकल्प नहीं मिल रहा है। ऐसे किसान अंचल कार्यालयों का चक्कर लगाकर परेशान हैं, लेकिन अधिकारी साफ तौर पर कुछ भी नहीं बता पा रहे। मालूम हो कि सूखे से प्रभावित किसान परिवारों को राहत मुहैया कराने के लिए राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सूखा राहत योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किसानों को पैंतीस सौ रुपये प्रति प्रारंभिक सूखा राहत राशि देने का ऐलान किया है। आवेदन देने की समय सीमा अब बढ़कर 30 नवंबर से 15 दिसंबर तक कर दी गई है। पारा शिक्षकों को तीन दिनों का अल्टीमेटम, प्रमाण पत्रों की जांच कराएँ। राज्य में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत उन पारा शिक्षकों को तीन दिनों का और समय दिया गया है जिन्होंने अभी तक अपने प्रमाण पत्रों का सत्यापन नहीं कराया है। यदि ऐसे पारा शिक्षक पाँच दिसंबर तक अपने शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों की फोटोकॉपी जांच के लिए जमा नहीं करेंगे तो उनकी सेवा समाप्त कर दी जाएगी। उन्हें अपने प्रमाण पत्रों को जिला परियोजना कार्यालय में जमा करना है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इस संबंध में सभी पारा शिक्षकों को नोटिस जारी कर दिया है। कहा गया है कि यदि वे उक्त तिथि तक अपना प्रमाण पत्र जमा नहीं करते तो यह मान लिया जाएगा या तो उनके शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक एवं टेट उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र अनियमित है या उनके पास वैध अर्हता नहीं है।
बारातियों की वजह से सत्तर लोगों की छूटी ट्रेन। शादियों का सीजन चल रहा है। सड़कों पर बैंड बाजा के साथ बाराती ठुमकते हुए लड़की वालों की चौखट तक पहुंच रहे हैं, लेकिन इससे आम लोगों को काफ़ी मुश्किलें हो रही है और उन्हें अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए सड़कों पर जाम का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, शहर में स्थित hotel BNR Chanakya railway station जाने के रास्ते पड़ता है। शुक्रवार को राजधानी के अलग अलग हिस्सों की ही तरह यहाँ भी विवाह समारोह का आयोजन किया गया था। इस दौरान सड़क पर जाम लगा रहा, जिसमें रांची हटिया एक्सप्रेस के कई यात्री फंस गए। करीब सत्तर से अधिक की ट्रेन छूट गई है। आईआईटी आईएसएम में सत्र 2022-23 के प्लेसमेंट जारी, 43 लाख तक मिला। आईआईटी आईएसएम में 2022-23 बैच के लिए कैंपस प्लेसमेंट जारी है। गुरुवार को उनतीस छात्रों का चयन किया गया। शुक्रवार को भी कैंपस सिलेक्शन जारी रहा। अब तक 45 से अधिक छात्रों का चयन किया जा चुका है। चयनित छात्रों की संख्या और बढ़ेगी। बता दें, चयन देश विदेश की विभिन्न कंपनियों ने किया है। इनमें Bajaj auto, Oracle, PhonePe, Morgan Stanley, Uber, Slicing, media dot net, money forward और फ्लिपकार्ट सरीखी कंपनियां शामिल हैं। लगभग पाँच से तैंतालीस लाख रुपए के वार्षिक पैकेज पर छात्रों का चयन किया गया है। नशे के अवैध कारोबार पर लगाम की कवायद। Jharkhand में नशे के अवैध कारोबारियों पर जल्द लगाम लगने वाली है। केंद्र सरकार ने इस गोरख धंधे में शामिल लोगों पर नकेल कसने की तैयारी शुरू कर दी है। गुरुवार को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने Jharkhand सहित देश के विभिन्न राज्यों के पुलिस पदाधिकारियों के साथ बैठक की है। बैठक में केंद्रीय गृह सचिव ने Jharkhand सीआईडी को निर्देश दिया है कि नशे के कारोबार पर लगाम लगाने को लेकर अलग से थाना खोल सकते हैं। इस बैठक में Jharkhand के ADG operation Sanjay Anand Latkar, IG CID Asim Vikrant Mij, SP CID S Kartik शामिल हुए थे। सीआईएससीई दसवीं बारहवीं बोर्ड एग्जाम डेट जारी। Council for the Indian school certificate examination ने दसवीं व बारहवीं बोर्ड परीक्षा की तिथि की घोषणा कर दी है। दसवीं की परीक्षा सत्ताईस फरवरी से उनतीस मार्च तक होगी। वहीं बारहवीं की परीक्षा तेरह फरवरी से इकतीस मार्च तक चलेगी। दो माह बाद रिजल्ट भी घोषित कर दी जाएगी। बता दें, दसवीं की परीक्षा दिन के ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक होगी। वहीं बारहवीं की परीक्षा दोपहर दो से शाम पाँच बजे तक होगी। रांची जोन की समन्वयक सुफल एका ने कहा है कि दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा में पाँच हज़ार विद्यार्थी शामिल होंगे। Jharkhand में बीस सूत्री समिति की नहीं बन पाई राज्य स्तरीय कमेटी। राज्य में बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति अधर में है। झामुमो के वरिष्ठ नेता व विधायक प्रोफेसर स्टीफन मरांडी को बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति का उपाध्यक्ष बनाया गया है।
पिछले वर्ष 5 मार्च को प्रोफेसर मरांडी क्रियान्वयन समिति के उपाध्यक्ष बनाए गए थे। राज्य के सभी जिला में 20 सूत्री कमेटी का गठन भी हो गया है। राज्य में कुछ प्रखंडों को छोड़कर लगभग प्रखंडों में 20 सूत्री कमेटी का गठन हो गया, लेकिन राज्य स्तरीय कमेटी का मामला अब तक लटका है। मुख्यमंत्री राज्य स्तरीय 20 सूत्री कार्यक्रम समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं। राज्य स्तरीय 20 सूत्री कमेटी सरकार की योजनाओं की समीक्षा और उनके क्रियान्वयन को लेकर सलाह देती है। राज्य स्तरीय कमेटी नहीं होने की वजह से योजनाओं की जमीनी स्तर पर क्रियान्वयन की बेहतर मॉनिटरिंग नहीं हो पा रही है। टाटा स्टील में ट्रेड अप्रेंटिस की बहाली। टाटा स्टील प्रबंधन ने ट्रेड अप्रेंटिस बहाली निकाली है। इसको लेकर शुक्रवार को नोटिफिकेशन जारी किया गया है। प्रबंधन ने इस बार कर्मचारी, पूर्व कर्मचारी के रजिस्टर्ड वार्ड के अलावा बाहरी लोगों के लिए भी बहाली निकाला है। इस बार Jharkhand और उड़ीसा के गैर कर्मचारी वार्ड के लिए अलग अलग बहाली निकाली गई है। इस बार सर्कुलर में नए प्रावधान का भी जिक्र है, जिसमें कहा गया है कि ट्रेड अप्रेंटिस करने वालों को नौकरी की गारंटी नहीं होगी। साथ ही सर्कुलर में इस बात का भी जिक्र है कि इस बार की ये बहाली टाटा स्टील की सब्सिडरी कंपनियों के लिए है, यानी कंपनी में एनटीटी व हाल में अन्य कंपनियों को आपस में मर्ज किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.